राश्ट्री प्रेस दिवसपर अरर्या में पत्रकारिता की बदलती प्रविर्टी और चुनोतियों पर शांदार गोश्टी का आयोजन हुआ है जिसमें पत्रकारिता के बदलते आयामों पर विस्तार से चर्चा की गई है। आमाजिक परिवेश को लेकर चर्चा हुई है। इस दौरान सोशल मीडिया के बड़ते प्रभाव का भी जिक्र चाया रहा। राश्ट्रे प्रेस दिवस पर आयोजित विचार गोश्टी में सकारात्मक खबरों को बढ़ावा देने पर जोर दिया गया। इस कारिक्रम में एस पी राम पुकार सिंग, सदर एस डीम अनिकेट कुमार, जिला भू अरजन पदाधिकारी वसीम एहमद, वर्ये उप्सा महरता, डॉक्टर राम बाबू, आईसी डियस की डी पी ओ, मंजूला कुमारी व्यास, अलपसंक कल्यान विभाग के सहायक निदेशक सुभोत कुमार, सामाजिक सुरक्षा कोशंग के सहायक निदेशक निदेशक कुमार पाठक, जिला पंचायती राजपदाधिकारी मनीश कुमार मौजूद थे। अलरिया डिस्ट्रिक प्रेस एसोसियेशन एंड विलफेर ट्रस्ट ने इस मौके पर सभी पताधिकारियों और स्थानिय पत्रकारों को पहचान पत्र वित्रित किया है। राश्ट्रिये प्रेस दिवस पर आयोजित विचार गोश्टी में कुल मिलाकर सकारात्मक चचा हुई है। इससे पहले कारिक्रम का शुबारंब संग के सदस्यों ने संजुक्त रूप से दीप परजुलित कर किया। वहीं कारिक्रम का सफल संजालन वरिष्ट पत्रकार जियोतिश कुमार जानी किया। छोटे बड़े प्रेश से जुगे पताविकारी तर्मी है। वह जब यह अगर कोई सुनहराव अपसर्थ मिलता है या प्रदान किया जाता है। तो उसमें कुछ सार्थ तक्व या सार्थ विर्दू पर ही बात करें। जिससे आपका समाज का हमारा भणाव। परिवर्तन प्रक्रिति से सुरू हुआ है। प्रक्रिति का सुरूप, व्यक्ति के सुरूप, और समाज का सुरूप। तीनों में परिवर्तन हुआ है। किसी एक व्यक्ति को इसके लिए दोसार उपर नहीं किया जा सकता। सभी में परिवर्तन हुआ है। और वार्थ व्यास प्रावी तुए